किचन चाहे हमारी छोटी हो, Non Modular हो, Modular हो, किचन को फुल्ली ऑर्गेनाइज करने के लिए हम लोग काफ़ी सारे KITCHEN RACKS परचेज़ करते हैं। Worth हैं या नहीं, यही आज kitchen countertop organization ideas में for non modular and modular kitchens check करते हैं। रेंटल किचन्स के लिए उपयोगी स्पेस सेविंग Organizers आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अमेजॉन मस्ट हैव्स हैं, मैंने सब अमेजॉन से लिए हैं। परफेक्ट है for rentals as well as अगर आपका अपना घर हो। फर्स्ट है ये वुडन किचन का organiser. This is a counter top organization और इसको आपको असेंबल करना पड़ता है। जस्ट ए टू ए और बी टू बी आपको असेंबल करना है और कुछ इस तरीके से लगेगा। I love the finish, I love the colour. आप इसको वॉल हैंग भी कर सकते हो और अपने countertop को ऑर्गेनाइज करने के लिए यूज़ भी कर सकते हो। So kitchen countertop organization ideas आप इसमें बहुत अच्छे से लगा सकते हो। स्पेशियस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इसका जो पैटर्न और डिज़ाइन है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, फ्लिम्जी बिल्कुल भी नहीं है, अच्छा स्टर्डी है ये ऑर्गेनाइजर। SMALL Kitchen organization के लिए दिस इज़ अ परफेक्ट एक किचन का ऑर्गेनाइजर जो कि आप वॉल पे भी हैंग कर सकते हो, इसीलिए टू इन वन है। तो स्पेस भी आपका बहुत ज़्यादा सेव होता है और आप अपनी किचन का countertop ऑर्गेनाइज करने के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा हैंडी है और फंक्शनल है। नमस्कार दोस्तों, मैं रति स्वागत करती हूँ आपका Home Tweak चैनल पर, जहाँ हम बात करते हैं घर और किचन से रिलेटेड कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स की, होम हैक्स की, जो हमारा रोज़मर्रा का काम आसान करते हैं। आज आपके साथ कुछ अमेजॉन के must haves kitchen organizer share कर रही हूँ। 11 KITCHEN RACKS worth और Not, साथ में ट्राइड एंड टेस्टेड रिव्यू भी देख रही हूँ। Kitchen countertop organization ideas for modular and non modular kitchen. अपनी किचन को सजाने के लिए ये हमारा एक दूसरा KITCHEN RACK है, किचन ऑर्गेनाइजर है, जिसको हम बहुत तरीके से यूज़ कर सकते हैं। या हम अपने किचन शेल्फ्स में यूज़ कर सकते हैं, kitchen countertop पे यूज़ कर सकते हैं, या फिर इसमें एक दूसरा वेरिएशन भी आता है जो कि इस तरीके का है। आप इसको असेंबल कर सकते हैं, कम्प्लीटली मेटल है, बिल्कुल भी फ्लिम्जी नहीं है और बहुत सारा स्पेस है इसमें। तो जितने भी सारे लिंक्स हैं ना आपको सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ पे आप चेक कर लेना। सारे के सारे Pocket Friendly हैं, तो आपको ज़्यादा इसमें कुछ भी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा जो ऑर्गेनाइज़र है वो हमारा ये वाला ऑर्गेनाइज़र है जो कि है by the house of Quirk. इसकी बहुत सारे प्रोडक्ट्स मैंने यूज़ किए हुए हैं। इसमें कुछ इस तरीके से जालियाँ हैं, तो आप इसको किचन अंडर सिंक स्टोरेज को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। और इस तरीके से पुल आउट ड्रॉर है जो कि बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट है। आप इसको अंडर सिंक organization के लिए भी यूज़ कर सकते हो, किचन अंडर सिंक organization के लिए, बाथरूम अंडर सिंक organization के लिए। इस तरीके से इसमें कैडी भी आती है जिसको आप मल्टी वेज में यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से हैंगिंग हुक्स आते हैं। मैंने इसको किचन अंडर सिंक organization में यूज़ करने के बजाय बाथरूम में यूज़ किया है, बिकॉज इस तरीके का मेस वहाँ पे मचा हुआ था, तो वहाँ पे मैंने इसको यूज़ करना ज़्यादा अच्छा समझा। और इसमें सिंस होल्स हैं ना, तो सारे का सारा जितना अगर पानी मॉइस्चर वैसे तो अंदर स्टोरेज में आता नहीं है, कैबिनेट में आएगा नहीं, बट अगर स्टिल आ जाता है तो पानी सब निकल जाएगा वहाँ से।
आज के ये space savingideas देख के भूल ना जाना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना फटाफट।
नीचे जो इसमें पुल आउट ड्रॉर है उसमें आप बड़ी वाली रेड हार्पिक की बॉटल्स नहीं रख सकते हो, उनका लेंथ थोड़ा सा ज़्यादा है, बट बाकी सारी जैसे बॉडी शैम्पू वगैरह की फुल साइज़ की बॉटल्स हैं वो सब इसमें आ जाती हैं। बस आपकी हार्पिक की फुल साइज़ की बॉटल इसमें नहीं आएगी जो पुल आउट का नीचे ड्रॉर है। बाकी आप इसमें बहुत सारा सामान रख सकते हो, जितना आप देख रहे हो ये उससे ज़्यादा स्पेशियस है और इसमें काफ़ी सारा सामान आपका एक ही बारी में एक ही जगह आ जाएगा। आप देख रहे हो मेरा तो पूरा कैबिनेट ही खाली हो गया है सिर्फ एक ये ऑर्गेनाइज़र रखने की वजह से। Perfect storage solution for kitchen under counter storage also. ये एक थ्री टीयर मेटल रैक है जिसके साथ इस तरीके की एलन की आती है, पूरा डिसअसेंबल्ड फॉर्म में आता है। इसके साथ आपके स्क्रूज वगैरह आते हैं जो आप बहुत ईजिली लगा लोगे इस वाली की की हेल्प से। तीन इसमें शेल्फ्स हैं इस तरीके के जो कि मेटल शेल्फ्स हैं और आप देख रहे हो उसमें स्पेस है जहाँ से कि चीज़ें गिरेंगी नहीं। मेरी भी होम मेकिंग की जर्नी ना Non Modular Kitchen से ही स्टार्ट हुई थी। आज बेशक मैं यहाँ पे इस तरीके की किचन में हूँ, बट Non Modular Kitchen से ही मेरी जर्नी स्टार्ट हुई थी और मुझे पता है कि उसमें स्पेस को सेव करना या फिर चीज़ें ऑर्गेनाइज़ करके रखना किचन में कितना ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। तो इस तरीके के जो शेल्फ्स होते हैं थ्री टीयर शेल्फ्स, ये बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। आप इनमें कितने ही तरीके की चीज़ें स्टोर करके रख सकते हो। जैसे कि मैंने अभी अपना countertop जो है किचन का इस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करके रखा है और स्टिल इसमें अभी और भी जगह है और भी सामान इसमें आ जाएगा। इसको आप अंडर द शेल्फ भी यूज़ कर सकते हो अगर आपकी Non Modular Kitchen है, वहाँ पे चीज़ें स्टोर करने के लिए परफेक्ट ऑर्गेनाइज़र है। अगर आपको अपने यूटेंसिल्स, बर्तन वगैरह या फिर डब्बे भी स्टोर करने हैं जिस तरीके से मैंने रखा हुआ है, countertop पे नहीं रखना तो अंडर द स्लैब आप रख सकते हो। अगला है हमारा ये वाला वायर मैश बास्केट जिसमें सेट ऑफ थ्री आता है। ये, ये वॉल हैंग हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा स्टर्डी है। थ्री डिफरेंट साइजेज़ हैं और इसके साइजेज़ अगर मैं आपको बताऊं तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल छोटे से साइजेज़ हैं। इसमें आपकी वेजिटेबल्स जो हैं जो हमारी रखने वाली होती हैं, फ्रूट्स होते हैं और बाकी जो एक्स्ट्रा सामान होता है ना वो इसमें काफ़ी सारा आ जाएगा। आप इसको यूटिलिटी में यूज़ करो, अपनी किचन की वॉल पे यूज़ करो, दिस इज़ परफेक्ट। बहुत ही अच्छा स्पेस सेविंग ऑर्गेनाइज़र है। इसी में एक दूसरा वेरिएशन है ये वाला जो कि थ्री अगेन टीयर है। मैं आपको टू शेल्फ वाले ज़्यादा नहीं दिखा रही हूँ बिकॉज उनमें स्पेस तो उतना ही लेते हैं, बट एक शेल्फ कम होने की वजह से हम चीज़ें उसमें बहुत सारी रख नहीं पाते हैं। तो ये थ्री स्टेप है तो इसमें हम चीज़ें काफ़ी सारी रख पाएंगे और फ्रंट और बैक में आप देख रहे हैं रेलिंग बनी हुई है तो चीज़ें इसमें से गिरेंगी भी नहीं। अगेन आप इसको भी वॉल हैंग कर सकते हो या फिर अपने countertop या फिर अंडर द स्लैब में वहाँ पे भी चीज़ें स्टोर करने के लिए रख सकते हो। This is one of my favourite organizers for non modular and modular kitchens. Modular kitchens के लिए आपको जो आपका अंडर स्लैब का स्टोरेज है, कैबिनेट है, उसमें से एक स्लैब निकालनी पड़ेगी, but this is such a space saving idea कि इसमें इतने सारे बर्तन एडजस्ट हो जाते हैं और एडजस्टेबल है ये। आप अपने बर्तनों की हाइट की तरीके से इसको पूरा एडजस्ट कर सकते हो जैसे भी चाहिए आपको। और मेरे लिए तो ये उल्टा इसमें जगह बच ही गई थी, मेरे पास उतने बर्तन ही नहीं बचे इसमें लगाने के लिए, तो ये इतना ज़्यादा स्पेस सेविंग आइडिया है। तो आप इसमें अपना तवा, पॉट्स एंड पैन्स, कुकर्स, मैंने तो पाँच लीटर का कुकर इसमें रखा हुआ है और ये देखो चीज़ बनी हुई भी मैंने इस पर रख दिया आपको दिखाने के लिए कि ये कितना ज़्यादा स्टर्डी है। अगर ये चीज़ गिरती ना तो पूरा यहाँ पे फैल जाता, बट ये इतना ज़्यादा स्टर्डी है कि इसमें से वो जो चीज़ लिक्विड बना हुआ है खाना वो भी नहीं गिरा। तो आप इसको अपनी कैबिनेट में यूज़ कीजिए, बहुत ज़्यादा स्पेस आपका सेव हो जाएगा। वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दो वेज़ में यूज़ कर सकते हो। गो फॉर इट, बहुत स्टर्डी है। Non Modular किचन के लिए तो बेस्ट है, बहुत ही अच्छा किचन का ऑर्गेनाइज़र है। और अगर आपकी Modular Kitchen है तब भी आप अपना एक शेल्फ खाली करके यूज़ कर सकते हैं। इसके पीछे आप अपनी वो वाली चीज़ें रख सकते हैं जो आप फ्रीक्वेंटली यूज़ नहीं करते हैं। अगर आपकी किचन छोटी है और kitchen countertop ऑर्गेनाइज़ करना है तो एक टिप एंड ट्रिक आपको बताती हूँ। इस तरीके के Organizers यूज़ कीजिए जो कि वायर मेटल के Organizers हैं, ये आयरन होता है। इसकी ना तो विड्थ बहुत ज़्यादा है, इसका अप्रोप्रिएट साइज़ है, ये बहुत ज़्यादा बल्कि नहीं है और इसकी साइड की जो एजेस हैं ना उनको आप डीआईवाई करके एक्स्ट्रा चीज़ें भी हैंग कर सकते हो एस हुक लगा के। तो इसका साइज़ देखो कितना कॉम्पैक्ट साइज़ है। और अगर छोटी किचन है जहाँ पे बहुत सारा स्पेस हमारे पास नहीं होता है स्लैब पे, countertop पे, तो उस तरीके का जो चीज़ है वो स्पेस यूज़ करने के लिए आप इस तरीके के स्पेस सेविंग Organizers यूज़ कीजिए। बहुत ही परफेक्ट चीज़ है। जितने भी प्रोडक्ट लिंक्स हैं ना आपको सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, चेक ज़रूर करना। मैंने सब अमेज़ोन से लिए हैं तो अमेज़ोन की जो क्वालिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसमें आप अपनी ऑयल बॉटल्स, घी के कंटेनर्स या फिर सॉल्ट पेपर कंटेनर्स या फिर इस तरीके की सेरामिक की बर्नियाँ वगैरह सब कुछ रख सकते हो। स्पेस इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। मुझे अपनी किचन में अलग-अलग टाइप के अच्छे वाले क्यूट Organizers यूज़ करना ज़्यादा पसंद है, तो मैं एक ट्रेडिशनल फ्रूट बास्केट के बजाय मैंने इस तरीके की फ्रूट बास्केट ली है जो कि बहुत सुंदर एक मेश बास्केट है। और इसका आप पैटर्न देख रहे हो, ये टू टीयर है, दो शेल्फ्स हैं इसमें, तो नीचे वाले में तरबूज, मेलन वगैरह सब कुछ आ जाएंगे, वाटरमेलन, मेलन वगैरह। इतनी अच्छी स्पेस है उसमें, मैंने तो अभी कुछ और ही डाल रखा है। और ऊपर आप छोटे मोटे फ्रूट्स या फिर छोटी मोटी वेजिटेबल्स जो आपकी होती हैं वो सब आप रख सकते हो। This is such a space saving idea. आप देख रहे हो ये कितने तरीके से आप इसको रख सकते हो।
अपने यूनिक डिज़ाइन एंड पैटर्न की वजह से अगर आपने इसको centre table, dining table, living room में रखा हुआ है डिस्प्ले में, वहाँ पे भी बहुत सुंदर लगेगा।
इतना सुंदर एक ऑर्गेनाइज़र है और एक ट्रेडिशनल ऑर्गेनाइज़र से हट के ऑर्गेनाइज़र रख लग रहा है। This is a plastic organiser, three tier का है। इसको आप फ्रूट्स के लिए, वेजिटेबल्स के लिए कैसे भी यूज़ कर सकते हो। सिंस इसमें व्हील्स हैं तो इधर उधर ये चला भी जाता है। और देखो कैसे परफेक्टली एक छोटे से पतले से स्पेस में ये फिट हो गया है, जो कि मेरे स्पेस को मैक्सिमाइज़ कर देगा।
ज़्यादा स्पेस यहाँ पे क्रिएट कर देगा। तो इस तरीके के ऑर्गेनाइजर्स आपको लेना ज़रूरी है। इसमें होल्स भी थे तो नीचे अगर कुछ ड्रिप होना होता है किचन में, बाथरूम में, कहीं पे भी, और अगर अंडर शेल्फ में यूज़ करना है Non Modular किचन्स के लिए तो वहाँ पे भी यूज़ कर सकते हो। मैं Non Modular इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आपकी ये रिक्वेस्टेड वीडियो थी कि दी हमें Non Modular Kitchen organization के लिए आइडियाज़ बताइए, तो वही मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Always remember you are the power house of your house और उस पावर को आपने बरकरार रखना है, बूस्ट अप करना है अच्छे तरीके से, जिस तरीके से आप उसको चार्ज अप कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली वीडियो में। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करके बताइए कि आपने ये वीडियो कहाँ से देखा। Instagram पे फॉलो कर लीजिए, आजकल मैं आपके साथ बहुत सारे रील्स वगैरह शेयर करती रहती हूँ, स्टोरी शेयर करती रहती हूँ। हमारी इंडियन किचन्स में बहुत सारा सामान होता है, बट उनको ऑर्गेनाइज़ करने के लिए भी हमें हल्के हल्की से कुछ organization tips लगानी पड़ती है। होप आपको पसंद आए। परचेज लिंक्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ही चेक कर लेना।